Hello Everyone, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Ascazin Syrup के बारे में, जो कि इसमें कॉम्बिनेशन है Zinc Acetate, जो कि इसका इस्तेमाल बच्चों के लिए काफ़ी कारगर होता है। इसके साथ ही साथ इसे Zinc Acetate को बड़े लोग भी लेते हैं तो उनके लिए भी मल्टीपल पर्पज़ों में बेनिफिट देने का काम करता है। तो आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं Ascazin Syrup के बारे में, जो कि इसका इस्तेमाल कौन-कौन से पर्पज़ों में इस्तेमाल करते हैं, क्या बेनिफिट है, Zinc Acetate का क्या इस्तेमाल होता है, क्या नुकसान है, क्या डोज है, किसे नहीं लेना है, यह सभी बातें हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बात करते हैं Ascazin Syrup, जो कि एपेक्स कंपनी की बनाई हुई मेडिसिन है। सत्तर एम एल की पैकिंग होती है, तीस से चालीस रुपये की आपकी प्राइस में बहुत ही आसानी से आपके पास मेडिकल स्टोर पे अवेलेबल हो जाता है। Ascazin Syrup में क्या-क्या कॉम्बिनेशन है, तो इसमें मेन कॉम्बिनेशन एक ही है जो कि Zinc Acetate है। Zinc Acetate का इस्तेमाल मल्टीपल पर्पज़ों में किया जाता है। यह सिरप फॉर्म में है Zinc Acetate, जो कि बच्चों के लिए काफ़ी मददगार होता है, काफ़ी बेनिफिट देने का काम करता है। ज़्यादातर इसे पीडियाट्रिक डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं बच्चों में जो भी डायरिया की समस्या होती है, इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है, तो उन सभी कंडीशनों में इसे बहुत ज़्यादा दिया जाता है। बच्चों को डायरिया की समस्या होती है, दस्त की समस्या होती है, पानी की कमी हो जाती है, तो उन सभी कंडीशनों में इसे दिया जाता है। इसके साथ ही साथ रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन के पर्पज़ में भी इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है, तो उन सभी कंडीशनों में भी काफ़ी कारगर होता है। या किसी प्रकार की कोई इंजरी होती है या कोई जख्म होता है वह नहीं भर पाता है, तो उनको यह भरने में मदद करता है। इसके साथ ही साथ इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने का काम करता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। किसी प्रकार की कोई भी वायरल फ्लू बहुत जल्दी जल्दी होने की समस्या होती है, खांसी जुकाम बुखार बार बार होता है बच्चे को, तो उन सभी कंडीशनों में भी इसे दिया जाता है, जिससे इम्यून सिस्टम मजबूत हो और किसी प्रकार की कोई भी रोग जल्दी ना होने। इसके साथ ही साथ यह एक तरीके का बहुत ही अच्छा न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट के तौर पे भी माना जाता है, जो कि यह कैल्शियम को एब्जॉर्प्शन करने में मदद करता है बॉडी में। इसके साथ ही साथ यह कार्डियक प्रॉब्लम में भी काफ़ी कारगर होता है, हार्ट से रिलेटेड को समस्याओं को कम करने में काफ़ी कारगर होता है, डायबिटीज़ को कंट्रोल रखता है। इसके साथ ही साथ ट्यूबरक्लोसिस के भी समस्याओं में Zinc Acetate काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, जो कि यह बड़ों के लिए भी दिया जा सकता है इन सभी कंडीशनों में, और बच्चों में भी इस्तेमाल करते हैं। जो कि यह सिरप फॉर्म में है, Zinc Acetate है, जो कि बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करने के लिए दिया जाता है, जो कि यह डायरिया और इम्यून सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, इनके यह बेनिफिट होते हैं। बात करें इस दवा का क्या डोज होता है, तो डोज डिपेंड करता है कि बच्चे की एज क्या है, किस प्रॉब्लम में ले रहे हैं, उन सभी पे डिपेंड होकर के इसका डोज कंफर्म होता है। इसीलिए अगर आप बच्चे को दे रहे हैं तो डॉक्टर की सलाह और रेख देख के बाद ही इस्तेमाल करें। इसके साथ ही साथ डॉक्टर की रेख देख में अगर आप इसका डोज का कंफर्मेशन भी करते हैं तो आपके लिए काफ़ी कारगर होगा। नॉर्मली अगर बात करें कितने साल के किस तरीके से इसका डोज होता है, तो छः साल से नीचे वाले बच्चों को यह ढाई एम एल दिया जाता है दिन में एक बार। इसके साथ ही साथ जो छः महीने से ऊपर के बच्चे होते हैं उन्हें पाँच एम एल दिन में एक बार दिया जा सकता है। नॉर्मली इसका डोज पंद्रह दिनों तक चलता है। इस तरीके से इसका नॉर्मल स्टेज पे इसका डोज होता है। इसका डोज का कंफर्मेशन डॉक्टर की रेख देख में ज़रूर करें, उसके बाद ही इस्तेमाल करें। बात करें क्या नुकसान हो सकता है, अगर सूट नहीं करता है तो बच्चे को वॉमिटिंग हो सकती है, सर में दर्द, त्वचा में लालीपन।
भूख न लगना, पेट में दर्द होना, दस्त का और बढ़ जाना, इस तरीके के नुकसान देखने को मिल सकते। बात करें किससे नहीं लेना है, अगर बच्चे को किसी भी प्रकार का कोई भी क्रिटिकल मेडिकल कंडीशन में कोई मेडिसिन कोर्स चल रहा है या किसी भी प्रकार का कोई पेशेंट है तो उन सभी कंडीशनों में आप इसे इस्तेमाल ना करें और इस्तेमाल करते हैं तो डॉक्टर की रेख देख और डॉक्टर के सलाह के बाद ही करें। तो यही था Ascazin Syrup के बारे में जानकारी। अगर आपको वीडियो या जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको यह वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching.